आफ्टरनून, मैं हिना आप सभी का स्वागत करती हूँ agriculture adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सब लोग अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, ऑल्टरनेट डेज के अकॉर्डिंग आज मंडे के बाद फिर वेडनेसडे को आज अगेन आपकी food microbiology की क्लास है और आज भी हम लोग हमेशा की तरह बहुत सारे बहुत अच्छे और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, जितने भी स्टूडेंट प्रेजेंट हैं सेशन में, एक बार आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए कि आप लोग प्रेजेंट हो और फिर हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस, तो एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिए, फिर हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं आज की fssai की, जहां पर हमेशा की तरह आज भी हम लोग बहुत सारे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। ओके गाइस, तो एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दो। ओके सो हाँ जी, Lavi, very good, very good afternoon. Okay so I think students आ गए हैं। हाँ जी, आरती, आईसीआर आईआरआई की लाइव टेस्ट क्लास कब होगी? uh, जब भी होगी आपको बता दिया जाएगा, don't worry. Okay, hello Nivedita. So I think students आ गए। सो गाइज, क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सारे के सारे स्टूडेंट ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए agriculture adda247 को, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके। Okay, very good afternoon Shivang, Shivani. So guys, agriculture adda247 के ऐप को भी आप लोग ज़रूर से डाउनलोड कर दीजिए, ताकि आपको आ, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है जो ऐप में अवेलेबल होती है। इसके अलावा जब भी आप बैच में इनरोल करते हो तो ऐप के कॉइन्स जो है वो आपके बैच के प्राइस को रिड्यूस कर लेते हैं। ओके सो गाइस, चलिए अब आज का फर्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट से इसे सॉल्व कीजिए। So guys, national collection of agriculture and industrial micro organism are located in at Delhi, Pune, Kolkata and Mumbai. तो यहाँ जितने भी ऑप्शन आपको दे रखे हैं इन सब में से आपको ये बताना है national collection of agriculture and industrial micro organism are located at कहाँ पर है ये आपको बताना है। दिल्ली में है या फिर आपका पुणे में है, कोलकाता में है या फिर आपका मुंबई में है। So choose the correct option. Very good afternoon Alka. Uh, नहीं, ये क्लास आईसीआर के लिए नहीं है आपकी, uh, अभी ये क्लास आईसीआर के लिए नहीं है, ये fssai के स्टूडेंट्स के लिए है जो फूड साइंस के स्टूडेंट्स हैं। ओके चलिए बताइएगा इस करेक्ट आंसर क्या होगा। आईओएस में अवेलेबल है। आप क्या पूछना चाह रहे हो सचिन, मुझे समझ नहीं आया। एक बार अपना कमेंट दोबारा से अच्छे से लिख के डालिए, मुझे समझ नहीं आया आप किसके लिए पूछ रहे हो, आईओएस के लिए। Kamini Pandey A Delhi, okay. T R K V innovation A, बड़े अच्छे नाम रखे हैं आप लोगों ने। चलो बताइएगा इस करेक्ट आंसर क्या होगा।
Uh, Sarita Gupta C Kolkata. Okay guys देखो इंस्टीट्यूट्स भी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, तो ध्यान से सोच के आंसर करना। हम्म, आईफोन एग्रीकल्चर अड्डा अभी तो मुझे कुछ पता नहीं है इसका, ठीक है। आ, वैसे अभी ऐसा कुछ तो नहीं है, वो शायद आपका उसमें आया था, एसएससी में आया था, एग्रीकल्चर में तो अभी ऐस-, ऐसा नहीं है। ओके गाइस बताओ जल्दी से क्या करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, बताइए। Sachin Garg B Pune, okay, Nivedita B. Okay guys, तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, ठीक है। Your correct answer will be here B. Pune में आपका national collection of agriculture and industrial micro organism जो है, अगर when we talk about the India, अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो इंडिया में ये आपका पुणे में है। अगर हम ऑल ओवर वर्ल्ड बात करें, it is situated in Hungary, ठीक है। ये then आपका कहाँ पर है, अगर हम ऑल ओवर वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, ठीक है, अगर हम वर्ल्ड की बात करें it is in Hungary, but अगर हम इंडिया की बात करें हैं then it is situated in Pune. Okay guys, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Example of anaerobic medium, anaerobic media, anaerobic bacteria को हम इनमें से कौन से मीडियम में ग्रो करते हैं, आपको ये बताना है। Wilson Blair medium, MacConkey, uh, MacConkey broth and Robertson cooked, uh, meat medium and EMB. तो गाइस बताइए इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, बताओ। हाँ बिल्कुल सचिन, बिल्कुल सही आपने आंसर किया है, हम्म, हंगेरी। चलो बताओ आप करेक्ट आंसर बताइए इस क्वेश्चन का क्या होगा गाइस। एनारोबिक बैक्टीरिया को आपके इनमें से कौन से मीडियम में ग्रो करा जाता है, विल्सन में या फिर आपके रॉबर्टसन में, मैकोंकी में या ईएमबी में, बताइए। Uh, IFS aspirant, uh, this class actually not for, um, agriculture, but, uh, other classes are in this, um, platform are definitely for agriculture. Okay, तो अगर आपके जो, uh, agriculture option में है तो बाकी सब जो एग्रीकल्चर की क्लासेस हैं वो आप अटेंड कर सकते हो। This is actually specifically for food science students, ठीक है। तो ये क्लास फूड साइंस स्टूडेंट्स के लिए है। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं आपके food microbiology से रिलेटेड हैं, तो ये आपका, अ, डायरेक्टली, अ, इंजीनियर एग्रीकल्चर से नहीं होगा, बट आपकी बाकी जो क्लासेस हैं like plant pathology, like genetics, plant breeding, other classes are relevant for you. Okay, so, uh, C is correct answer. Nivedita C is correct answer. Okay, Sachin Garg C, very good guys, बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है। C is your correct answer. So cooked meat medium was originally developed by the Robertson for the cultivation of certain anaerobic isolated from, uh, anaerobic isol-, isolated from the wounds. तो बेसिकली यहाँ पे जो आपके एनारोबिक बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है, एनारोबिक बैक्टीरिया जो आपके होते हैं, एनारोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, उनके लिए हम कौन सा मीडिया यूज करते हैं? Robertson cooked meat media. Okay, और इसको बनाया किसने था? इसको बनाया था रॉबर्टसन ने बनाया था, ठीक है। So basically this, uh, this media use for non spore former bacteria. Okay, जो आपके नॉन स्पोर फॉर्मर बैक्टीरिया होते हैं जनरली, उनके लिए ये मीडिया आपका यूज होता है उनके लिए, क्योंकि देखो मीट मीडिया है, कौन सा है? कुक्ड मीट मीडियम है। तो गाइज, अ, मैं हमेशा आप लोगों को बोलती हूँ कि मीट हमेशा हाईली न्यूट्रिशियस होता है, ठीक है। हमेशा की क्लास में बताती हूँ ना कि मीट जो होता है हाईली न्यूट्रिशियस होता है। तो गाइज ये आपका कुक्ड मीट मीडियम है। So basically this is highly nutritious and it support the growth of, uh, strictly anaerobic and, uh, non spore former bacterias growth, ठीक है। तो ये हमेशा क्या करता है, आपके जो, uh, आपके एनारोबिक बैक्टीरिया हैं, इसके अलावा जो आपके, अ, like non spore former bacteria हैं, उनकी ग्रोथ को ये क्या करता है, सपोर्ट करता है, right. So this is very important question. Next question guys, traveller diarrhoea is caused by Borrelia, Bacillus, Pseudomonas and E coli. तो इनमें से कौन सा है जो ट्रैवलर डायरिया कॉज करता है? Which organism is responsible to cause traveller diarrhoea? इधर it will be Borrelia, Pseudomonas, Bacillus and E coli. So what will be your correct answer? और गाइस अगर सेशन अच्छा लगता है तो सेशन को लाइक भी कर सकते हो, ठीक है। चलो बताओ। D E coli, okay Sarita Gupta, Nivedita B, Anusha D, okay Lavi Singh D, okay. तो गाइस आपका करेक्ट आंसर बिल्कुल सही आप लोगों ने बताया है E coli. Okay, so basically enterotoxigenic, like E coli, like Campylobacter, Salmonella, Shigella, so basically these organism are responsible to cause traveller diarrhoea. ये आपके ट्रैवलर डायरिया को कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। अब ट्रैवलर डायरिया में होता क्या है, actually in traveller diarrhoea digestive tract disorder will occur, okay, and it will just, um, it will just, uh, cause loose stool, okay, abdominal cramps. तो इसमें क्या होता है, आपके लूज मोशंस होने लगते हैं, इसके अलावा आपका एब्डोमिनल क्रैम्प्स होता है। तो ये जनरली आपके कंटामिनेटेड फूड या कंटामिनेटेड वाटर की कंजप्शन की वजह से होता है। Okay, so basically, uh, right option is E coli. और इसके अलावा ई कोलाई, कैम्पाइलोबैक्टर, साल्मोनेला, शिजेला, ये सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं आपके, ये आपके जनरली ट्रैवलर डायरिया कॉज करते हैं, जिसमें आपका एब्डोमिनल पेन होता है और ये आपका कंटामिनेटेड फूड या फिर कंटामिनेटेड वाटर को कंज्यूम करने की वजह से होता है, राइट। चलो next question is which rickettsia can be grown on blood agar media. आपका ब्लड अगार मीडिया में कौन सा रिकेट्सिया कौन सा रिकेट्सिया इसमें ग्रो करा जाता है? Lactobacilli, streptobacilli, bacillus and Vibrio cholerae. So guys, which one, uh, which uh, rickettsia is uh, can grown on the blood agar media? आपका ब्लड अगार मीडिया जो कि इनरिच्ड मीडिया होता है उसमें आपका कौन सा बैक्टीरिया ग्रो करा जाता है, बताइए। Which rickettsia is grown uh, on the blood agar media? Blood agar media में आपका कौन सा रिकेट्सिया ग्रो करा जाएगा? Lactobacilli, Streptobacillus, Bacillus anthracis and Vibrio cholerae. So choose the correct answer. गन्ना पर्यवेक्षक, very good morning. A is right answer. Okay, Thiya A, Nivedita A, okay okay, Anusha okay, very good guys, बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सो बेसिकली लैक्टोबैसिलाई को हम क्या करते हैं, ब्लड अगार मीडिया में बहुत अच्छी ग्रोथ शो करता है आपका lactobacilli. Okay, so basically their colony, their colonial morphology can vary from the small to medium grey colour colony that usually exhibit the alpha haemolysis on blood agar media. ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कैसी कॉलोनी शो करते हैं मीडिया में? ग्रे कलर की कॉलोनी शो करते हैं। They just show small to small to medium grey colour colony, ठीक है, small to medium grey colour colony show करते हैं और alpha haemolysis blood agar media में कॉज करते हैं, ठीक है, अल्फा हेमोलिसिस कॉज करते हैं। इसके अलावा गाइज ये आपके म्यूकॉइड कॉलोनीज भी फॉर्म करते हैं, ठीक है, ये आपके म्यूकॉइड कॉलोनीज भी क्या करते हैं, फॉर्म करते हैं। So basically lactobacillus grows on these media and form the mucoid colony also and blood, it is just alpha haemolysis will occur on this blood agar media. तो ये ब्लड अगार मीडिया में क्या करता है, अल्फा हेमोलिसिस कॉज करता है, ग्रे कलर या म्यूकॉइड कॉलोनीज कॉज करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Southern blotting method is used for detection of. तो जो आपका सदर्न ब्लॉटिंग मेथड है वो किसके लिए यूज करा जाता है? It is used for protein, for post trans post translationally modified protein and DNA and for RNA. तो किसके लिए यूज करा जाता है आपका सदर्न ब्लॉटिंग, ये आपको बताना है। सदर्न ब्लॉटिंग, नदर्न ब्लॉटिंग पढ़ते हो ना, तो इनमें से सदर्न ब्लॉटिंग किसके लिए यूज होता है ये आपको बताना है। बताओ किसका डिटेक्शन करते हैं हम सदर्न ब्लॉटिंग में? निवेदिता सी, डीएनए। इसका आंसर बड़ी जल्दी आ गया, इजी क्वेश्चन है ना इसलिए। Okay very good. Sachin Garg C, बाकी स्टूडेंट्स भी आंसर कीजिए guys. Kamini Pandey C, C, okay, okay, IFS aspirant C, okay guys, बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है डीएनए, ठीक है। So basically southern blotting is the method use for the molecular bio, use in molecular biology for the detection of specific DNA sequence in DNA sample. तो इसको हम क्या करते हैं, सदर्न ब्लॉटिंग में हम डीएनए को डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। इसमें हम जनरली क्या करते हैं गाइस, देखो यहाँ पर आप देख सकते हो पिक्चर में हमने क्या किया, पहले डीएनए लिया, ठीक है, जीनोमिक डीएनए लिया, उसके बाद उसका इलेक्ट्रोफोरेसिस किया। इलेक्ट्रोफोरेसिस के बाद जो आपका डीएनए फ्रेगमेंट होता है उस डीएनए फ्रेगमेंट को आप क्या करते हो, उस डीएनए फ्रेगमेंट को आप ट्रांसफर करते हो नाइट्रोसेलुलोज फिल्टर पेपर के ऊपर, और नाइट्रोसेलुलोज फिल्टर पेपर के ऊपर फिर उसके बाद आप क्या करते हो, उसमें रेडियो, उसमें जो आपका प्रोन होता है, रेडियो एक्टिव प्रोन जो होता है, वो जनरली क्या करता है, अपना कलर शो करता है, एक एक फ्लोरेसेंस शो करता है, जिसकी वजह से आप क्या कर सकते हो, जो आपका डिजायर डीएनए है उसको जनरली आप क्या कर सकते हो, डिटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। हाँ जी, प्रोटीन के लिए वेस्टर्न ब्लॉटिंग यूज करते हैं। ओके सो गाइस, डीएनए आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए guys. Lepra bacillus is best culture on army armadillos, foot pad, liver and any of the above. तो बताइए गाइस इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। Lepra bacillus is best cultured on, lepra bacillus को आपका कहाँ पर अच्छे से कल्चर करा जा सकता है? आर्मा, आर्माडिलोस में करा जा सकता है, या फिर आपका फूड पैड में करा जा सकता है, माइस में, लिवर में करा जा सकता है पिग के, या फिर आपका एनी ऑफ दीज होगा। क्या करेक्ट आंसर होगा बताओ, कौन सा बेस्ट कल्चर होगा इसकी ग्रोथ के लिए बताओ। लेप्रा बैसिलस के लिए सबसे बेस्ट कल्चर कौन सा होगा बताइए। Sarita Gupta D, any of the above, okay. Thiya B, okay, B. Kamini Pandey, Sachin Garg B, okay. Nivedita confusion में है अभी, बी।
चलो गाइस, बिल्कुल सही आपने आंसर किया है, फुट पैड ऑफ माइस, ठीक है, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, foot pad of mice. So basically Mycobacterium leprae can easy can easily cultured on the foot pad of mice. Foot pad of mice जो है उसके लिए बेस्ट मल्टीप्लिकेशन uh, के लिए बेस्ट हो जाएगा, सबसे अच्छा कल्चर मीडिया हो जाएगा अगर वो क्या करता है आपके फुट पैड ऑफ माइस पे ग्रो करता है। और ये माइस जो होगा ये आपका इम्यूनो कॉम्पिटेंट होता है, ठीक है, इम्यूनो कॉम्पिटेंट होगा। Okay, so basically multiplication of Mycobacterium leprae in the foot pads of micro immune immune competent mice is limited and no leprosy like lesions are produced on these animal. तो जनरली मैंने इससे पहले वाले ए, ए, क्लास में भी आपको बताया था कि माइकोबैक्टीरियम लेप्री क्या करता है, लीजन्स, लेप्रोसी के लीजन्स प्रोड्यूस करता है, लेकिन ये आपके जब एनिमल्स में इन्फेक्शन करता है ना तो उसमें लेप्रोसी के लीजन्स नहीं प्रोड्यूस करता, ठीक है, उसमें लेप्रोसी के लीजन्स प्रोड्यूस नहीं करता है, ठीक है। यहाँ पर ये क्या करता है, ग्रोथ करता है, उसके लिए बेस्ट मीडिया है, रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है। यहाँ पर ये इजीली रिप्रोड्यूस करता है, इसके रिप्रोडक्शन के लिए, अपनी कॉलोनी को इंक्रीज करने के लिए बहुत ही अच्छा है, एज अ मॉडल ये माना जाता है। लेकिन यहाँ पर ये क्या करता है, अपने लीजन्स को, जो इसके जनरली लेप्रोसी के लीजन्स होते हैं ना, स्किन के ऊपर लीजन्स आप लोगों ने देखा होगा, तो वो लीजन्स यहाँ पर ये एनिमल्स पे प्रोड्यूस नहीं करते, ठीक है। तो इसके लिए जनरली बेस्ट मीडिया आपका क्या हो जाएगा, फुट पैड ऑफ माइस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए guys. Violet colour producing the bacterial genus. तो वायलेट कलर कौन सा जीनस है इनमें से जो प्रोड्यूस करेगा? It will produce by Flavobacterium, Chromobacterium, Serratia and Flectobacillus. So what will be the correct answer बताइए इनमें से आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? वॉयलेट कलर इनमें से कौन प्रोड्यूस करेगा? फ्लेवोबैक्टीरियम करेगा, क्रोमोबैक्टीरियम करेगा, शरेशिया करेगा या फिर आपका फ्लैक्टोबैसिलस करेगा? बताइए guys. Sarita Gupta A Flavobacterium, Raj Govind Meena Flavobacterium, sure Flavobacterium, Sachin Garg B Flavobacterium, Nivedita Singh B Chromobacter, okay, Kamini Pandey भी बी क्रोमोबैक्टर, ओके। बताओ गाइस करेक्ट आंसर क्या होगा?
So your correct answer will be Flavobacterium, ठीक है, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फ्लेवोबैक्टीरियम, ठीक है। तो जो आपकी वॉलेट कलर की जो कॉलोनीज है ये फ्लेवोबैक्टीरियम क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके की कॉलोनीज ये यहाँ पर प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। So basically Flavobacterium is a genus of gram negative non motile and motile rod shape bacteria. तो ये जनरली आपके ग्राम नेगेटिव होते हैं, लेकिन ये आपके मोटाइल और नॉन मोटाइल दोनों होते हैं, ठीक है। तो कुछ फ्लेवोबैक्टीरियम आपके मोटाइल होते हैं, लेकिन कुछ फ्लेवोबैक्टीरियम आपके नॉन मोटाइल भी होते हैं, रॉड शेप्ड बैक्टीरिया होते हैं गाइस, और ये आपके जनरली एक्वेटिक एनवायरमेंट और सॉइल दोनों में प्रेजेंट होते हैं, right. These are present in aquatic environment और ऑल्सो इन सॉइल माइक्रोफ्लोरा। तो ये आपके सॉइल में भी प्रेजेंट होते हैं, सॉइल माइक्रोफ्लोरा में भी प्रेजेंट होते हैं और आपके एक्वेटिक एनवायरमेंट में भी जनरली ये आपके प्रेजेंट होते हैं। और ये जनरली इनमें से काफी सारी स्पीशीज फ्लेवोबैक्टीरियम की ऐसी होती है जो जनरली आपकी ये आपकी फ्रेश वाटर फिशेज में डिजीज कॉज करती हैं, ठीक है, cause disease in fresh water fishes, क्योंकि ये आपके एक्वेटिक भी होते हैं, इनमें से कुछ स्पीशीज आपकी एक्वेटिक भी होती हैं, that's why these some of the species are responsible to cause infection in fresh water fishes. तो ये आपकी फ्रेश वाटर फिशेज में भी क्या करते हैं, इन्फेक्शन कॉज करते हैं, राइट। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Next question is which of the following is the father of marine microbiology. इनमें से मराइन माइक्रोबायोलॉजी के फादर कौन है? Lipmann, Claude, Clark and Louis Pasteur. So which one is the father of marine microbiology? इनमें से मराइन माइक्रोबायोलॉजी के फादर कौन से होंगे आपको बताना है। Which of the following is father of marine microbiology, बताओ। B Claude, Sachin Garg B, okay. Thiya Sharma, Nivedita B, okay. Sachin Garg B, ठीक है, बताओ बताओ, बाकी स्टूडेंट्स भी बताओ। जितने स्टूडेंट्स देखते हैं उतने स्टूडेंट आंसर नहीं करते, ये गलत बात है, ठीक है। सारे स्टूडेंट आंसर किया करो यार, ठीक है गाइस। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, क्लॉडे, ठीक है, क्लॉडे जोबेल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो देख लेते हैं थोड़ा सा इनके बारे में। Claude Zobel, whose discovery of the organism living at the extreme ocean depth earned him a title of father of marine microbiology. क्योंकि इन्होंने क्या किया था, जो एक्सट्रीम कंडीशन में आपके जो एक्सट्रीम ओशन कंडीशन में सबसे ज़्यादा डीप में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जनरली उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इन्होंने डिस्कवर किया था। क्या किया था इन्होंने? ओशियन के डीप में जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं एक्सट्रीम कंडीशन में, ठीक है, एक्सट्रीम कंडीशन के जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इन्होंने डिस्कवर किया था। That's why he, he is known as the father of marine microbiology. इसलिए इन्हें क्या बोला जाता है? फादर ऑफ मराइन माइक्रोबायोलॉजी बोला जाता है, ठीक है। चलो इसमें आप लोग लुइस पास्चर आंसर करके मत आना, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए। Biobutanol is produced by fermentation of, तो बायोब्यूटेनॉल आपका बायोब्यूटेनॉल जो है आपका किसके फर्मेंटेशन से, कौन से शुगर के फर्मेंटेशन से प्रोड्यूस करा जाता है, ये आपको बताना है। It is produced by the fermentation of starch, sucrose, glucose and fructose. तो कौन सा बायोब्यूटेनॉल, ऐसा कौन सा है आप बायोब्यूटेनॉल जो आपका प्रोड्यूस होता है, कौन से शुगर के फर्मेंटेशन से प्रोड्यूस करा जाता है? It is produced by the fermentation of starch, it is produced by the fermentation of sucrose, glucose and fructose. बताइए। Sarita Gupta starch, very good, okay. बाकी स्टूडेंट्स भी आंसर कीजिए guys. Raj Govind Meena A, okay. बाकी स्टूडेंट्स भी बताओ क्या होगा करेक्ट आंसर, कौन से शुगर का फर्मेंटेशन करते हैं भाई बताओ। निवेदिता सी ग्लूकोज, कंफ्यूजन में, ओके बताओ। थिया शर्मा स्टार्च, लवी सिंह ए, ठीक है बताओ बताओ क्या होगा correct answer. Kamini Pandey B, मतलब कंफ्यूजन है बहुत ज्यादा है ना। सचिन गर्ग सी, ओके। तो गाइज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर स्टार्च, ठीक है। Biobutanol is produced by the fermentation of starch, ठीक है। Simple simple sugar I think, okay. तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टार्च यहाँ पर, ठीक है। चलो देख लेते हैं इसका uh, इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन। देखो शुगर केन बगासे, शुगर केन बगासे मतलब जो भी आपका लाइक जैसे गन्ना है, शुगर केन है, तो उसको जब पूरा यूज कर दिया जाता है उसको कम्प्लीटली, जैसे आप लोग गन्ने का जूस पीने जाते हो ना, तो जब वो पूरा उसका एक्सट्रैक्ट निकाल देता है उसके बाद जो बचता है that is called बगासे, ठीक है। तो उसके बगासे से उसका हाइड्रोलिसिस किया और हाइड्रोलिसिस से ब्यूटॉल ब्यूटेनॉल प्रोडक्शन करा जाता है, ठीक है। अब देखो basically butanol can be produced by the fermentation of sugar beet, sugar cane, corn, wheat and Lignocellulosic biomass, starch based waste packaging, peanuts and agricultural waste. तो बेसिकली ये आपके बहुत सारे शुगर बीट से, लाइक शुगर केन से, कॉर्न से, वीट से, बहुत सारे आपके एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट से जनरली ये आपका एक्सट्रैक्ट करा जाता है। मेनली इसमें स्टार्च का मेन रोल होता है, ठीक है। यहाँ पर आपका मेनली अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको स्टार्च आंसर करना है, स्टार्च आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Which one of the following is rice straw mushroom? इनमें से राइस स्ट्रॉ मशरूम कौन सा है ये आपको बताना है। प्लूरोटस होगा, एगेरिकस होगा, आपका वोल्वेरिया होगा या फिर आपका स्पार्शिया होगा, बताओ। What will be the correct answer? Which one of the following is rice straw mushroom? इनमें से आपका राइस स्ट्रॉ मशरूम कौन सा होगा? प्लूरोटस होगा या फिर आपका एगेरिकस होगा, वोल्वेरिया होगा या वोल्वेरिला होगा या फिर आपका या फिर आपका स्पार्शिया होगा, बताओ। निवेदिता सी, वोल्वेरिया, वोल्वेरिला, वोलावेसी, ओके ठीक है, थिया वोल्वेरिया। बाकी स्टूडेंट्स भी आंसर करो guys. Shivani Kumari B, Kamini Pandey C. चलो गाइस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी, ठीक है, वोल्वेरिया वोलावेसी, ठीक है, ये सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं guys. Actually this is Chinese mushroom, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, चाइनीज मशरूम या फिर इसको स्ट्रॉ मशरूम भी बोला जाता है। So basically Volvariella is Chinese mushroom और स्ट्रॉ मशरूम। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है आपका चाइनीज मशरूम या फिर आपका स्ट्रॉ मशरूम कौन सा होता है। ये क्वेश्चन आपका आईबीपीएस में भी आता है और FSSAI में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। So this is important. So basically Volvariella volvacea is Chinese mushroom और straw mushroom and it is edible species, okay. So basically it can grow on, on, uh, tropical and subtropical region. तो ये आपका गाइस ट्रॉपिकल और सबट्रॉपिकल दोनों रीजन्स पे ग्रो होता है and this is basically edible fungus. You all know कि आपका मशरूम जो होता है एडिबल फंगस होता है। तो ये भी आपका जो पैडी स्ट्रॉ मशरूम है ये भी आपका एडिबल मशरूम होता है, ठीक है। एंड uh, इसकी जो सबसे ज्यादा फास्टर ग्रोथ होती है वो आपकी केसीन में होती है। So basically it have the faster growth on casein. Casein में ये सबसे अच्छी ग्रोथ करता है। अदर देन this ये आपका tropical and sub tropical regions में बहुत ज्यादा ग्रो करा जाता है। इसके अलावा आपका ये चाइनीज मशरूम होता है या फिर इसको हम स्ट्रॉ मशरूम भी बोलते हैं। ठीक है गाइस, ओके, तो ध्यान रखेंगे आप इस चीज को, इंपॉर्टेंट है ये। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Bacillus thuringiensis is named by, Bacillus thuringiensis को किसने डिस्कवर किया था? Iwata, Berliner, Liebig and Springer. So which scientist is responsible for the uh, for the discovery of Bacillus thuringiensis? Bacillus thuringiensis की डिस्कवरी किसने करी थी? इसका नाम जो है किसके नाम पर है बताओ? What will be the correct answer guys? Rajgovind Meena A, Iwata, okay. बताओ बताओ गाइस। निवेदिता बी, ओके। बताओ बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कामिनी पांडे ए। बताओ guys, Bacillus thuringiensis is named by, तो गाइस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बर्लिनर। ठीक है, so basically German microbiologist Ernst Berliner, he re-, uh, rediscovered it when he isolated it as the cause of disease, uh, slough, uh, slough shoot. ठीक है, तो जब इन्होंने क्या किया था, ये कैटरपिलर की एक डिजीज को जब इन्होंने, अ, ये इसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म बताया था, तो उसी टाइम पे इन्होंने इसको रीडिस्कवर किया था। ठीक है, इसी, उसी टाइम पे इन्होंने इसको आइसोलेट किया था और तभी उन्होंने बैसिलस थुरिनजेनेसिस के बारे में बताया था। और बैसिलस थुरिनजेनेसिस है क्या एक्चुअली में आपका? बैसिलस थुरिनजेनेसिस आपका as a bio fertiliser use करा जाता है, करा जाता है ना, बायो फर्टिलाइजर यूज करा जाता है। ठीक है, तो जो आपके जर्मन माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे अर्नस्ट बर्लिनर, इन्होंने इसको पहली बार डिस्कवर किया था। ठीक है, चलो ध्यान रखेंगे इस चीज को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Enzyme responsible for the conversion of milk to curd, तो आपका कौन सा एंजाइम है जो मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करता है? Lactase, racemase, rennet and laccase. Easy question है इसका, तो जल्दी से आंसर कर लोगे I think, है ना? चलो बताओ बताओ गाइस इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Lactase, lactase, Amandeep, Sachin, lactase, lactase.
चीज के लिए rennet, Shivani Kumari A, T R K V innovation A, okay, Kamini Pandey A, okay, ठीक है, ओके। तो गाइज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रेनेट, ठीक है। हाँ, rennet is basically the enzyme used for the coagulate milk in order to form thick curd. तो अगर आपको थिक कर्ड बनाना है उसके लिए आप क्या कर सकते हो, रेनेट एंजाइम को यूज कर सकते हो, ठीक है। Basically the temperature for this, uh, 85 to 105 degree Fahrenheit. तो इसके लिए जो आपका टेम्परेचर होता है working temperature, that will be your 85 to 105 degree Fahrenheit, ठीक है। And it will, uh, just, uh, act on this, uh, properly on this temperature range, ठीक है। तो रेनेट आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। Ergot disease is caused by Puccinia, Rhizopus, Claviceps and Penicillium. बताओ क्या होगा correct answer. Ergot disease is caused by Puccinia, Rhizopus, Claviceps and Penicillium. Ergot disease कौन कॉज करता है बताओ। एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स तो सबसे पहले आंसर कर देंगे, है ना, इजी क्वेश्चन है उनके लिए। बताओ। Claviceps, Kamini Pandey, okay. Narmada raise A, ठीक है। बताओ बताओ गाइस जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। Lavi Singh, Claviceps, Nivedita Claviceps, okay. Amandeep Claviceps, Sachin, तो बिल्कुल सही गाइस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लेविसेप्स। क्लेविसेप्स परप्यूरिया आपका क्या करता है, इरगॉट डिजीज कॉज करता है। और इरगॉट डिजीज को और क्या बोलते हैं, इरगॉट डिजीज को आपका शुगरी डिजीज भी बोलते हैं ना, शुगरी डिजीज भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है आपका ये हनी लाइक सिक्रीशन भी होता है, ठीक है। इस डिजीज में क्या होता है, जो इन्फेक्टेड पार्ट्स होते हैं वहां पर आपका क्या होता है, प्लांट्स में जनरली क्रॉप्स में जब भी इन्फेक्शन होता है तो एक शुगरी, हनी लाइक सिक्रीशन होता है। That's why this disease is also called sugary disease. इसको क्या बोलते हैं, शुगरी डिजीज भी बोलते हैं, ठीक है। So basically Claviceps purpurea is an ergot fungus, ये आपका एक फंगल इन्फेक्शन है। So basically this pathogen is fungal pathogen and it cause infection in rye, ठीक है। ये आपका राई और जितने भी सीरियल्स होते हैं जनरली एंड फॉरेज प्लांट्स होते हैं सब में इन्फेक्शन करता है, right. So basically Claviceps purpurea is an ergot fungus that grows on the ears of rye and related cereals and forage plants. तो ये आपके सीरियल्स या फिर फॉरेज प्लांट में इन्फेक्शन करता है और इसके ग्रेन्स को जब आप कंज्यूम करते हो तो जनरली आपका ग्रेन्स में, अ, प्रेजेंट होता है, ठीक है। कंजप्शन ऑफ द ग्रेन्स और seed contaminated with the survival structure of this fungus The ergot sclerotium can cause ergotism in human and other mammals. तो ये जनरली आपका जब भी आप इसके ग्रेन्स को, क्योंकि ग्रेन्स में ये ये पैथोजन जो है आपका प्रेजेंट होता है ग्रेन्स वाले पार्ट में, तो जब भी आप इस पैथोजन को कंज्यूम करते हो तो ये ह्यूमंस में भी क्या करता है, इर्गोटिज्म कॉज करता है। क्या करता है, इर्गोटिज्म कॉज करता है। जब भी आप क्या करते हो, कंटामिनेटेड ग्रेन्स को कंज्यूम करते हो, when you consume the contaminated grains then it, it cause serious ergotism infection, ठीक है। So basically this is the fungus that is clavi, Claviceps purpurea. ये आपका क्लेविसेप्स परप्यूरिया फंगस होता है जो आपकी शुगरी डिजीज को कॉज करता है, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका non-lactose fermenting colony seen on the MacConkey, uh, MacConkey's medium are. तो मैकोंकी अगार जो मीडिया होता है आपका, वहां पर non, non lactose fermenting colonies कौन प्रोड्यूस करेगा? It is produced by Salmonella typhi, E coli, Claviceps and Shiga, Shigella shigae. बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग कॉलोनीज जो मैकोंकी अगार में दिखाई देती हैं वो कौन प्रोड्यूस करता है, ये आपको बताना है। It is produced by Salmonella, E coli, Claviceps and Shigella. बताओ बताओ इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? Narmada Raj C, Claviceps pneumonia, okay. Nivedita Singh A, okay. Raj Govind Meena A, ठीक है गाइस, बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है, साल्मोनेला, ठीक है, Salmonella typhi is your correct answer. Okay, so basically let's talk about the salmonella. So basically this is the lactose uh, producer bacteria. Okay, ये sorry uh, fermentation of lactose producer organic acid uh, particularly in lactase which is decrease the pH of agar. तो जनरली आपका क्या होता है कि जो आपका लैक्टोज uh, है, लैक्टोज के फर्मेंटेशन में क्या होता है आपका कि पीएच जो है अगार का रिड्यूस होने लगता है, ठीक है। और यहाँ पर एज अ इंडिकेटर जो आपका मैकोंकी अगार मीडिया है वहां पर पीएच इंडिकेटर ये क्या करता है, जब उसके एसिडिक कॉन्सेंट्रेशन को कम कर देता है और ज़्यादा, तो उसकी वजह से क्या है कि पीएच जो आपका मीडिया है उसका कलर चेंज हो जाता है, ठीक है। सो बेसिकली साल्मोनेला टाइफी जो है यहाँ पर ये इंडिकेशन शो करता है, ठीक है। तो साल्मोनेला जो है यहाँ पर बहुत अच्छे से ग्रो करता है इस पे, ठीक है। So Salmonella typhi is correct answer. Okay, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताओ जल्दी से। Wilson and Blair medium is used for the isolation of. Wilson and Blair medium जो है आपका किसके लिए यूज करा जाता है, क-, किसका आइसोलेशन करता है? स्टेफाइलोकोकस, अ, या फिर आपका साल्मोनेला होगा, विब्रियो होगा या फिर शिजेला होगा। बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? Wilson and Blair medium is used for the isolation of staphylococci, Salmonella, Vibrio and Shigella. बताओ इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा, बताओ। Wilson and Blair media is used for the isolation of, किसके आइसोलेशन के लिए यूज करते हैं? स्टेफाइलोकोकाई के लिए करते हैं या फिर साल्मोनेला के लिए करते हैं, विब्रियो कॉलेरी के लिए करते हैं या फिर शिजेला के लिए करते हैं। बी साल्मोनेला टाइफोसा। ओके बताओ गाइस, बताओ फटाफट से आंसर बताओ क्या होगा correct answer. Kamini Pandey C B, okay Salmonella, ठीक है। Sachin Garg B, okay. So guys आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा B Salmonella. So basically Salmonella show, uh, the, uh, shows it, uh, the good luxuriant growth and black with the metallic sheet, sheet, ठीक है। तो ये आपका जनरली क्या करता है, uh, एक मेटालिक शीट के ऊपर ये आपका कॉलोनी शो करता है, ठीक है। और यहाँ पर जनरली क्या होता है आपका ये पैथोजन जो है ये आपका जनरली क्या होता है, uh, सीवेज के थ्रू या जितने भी आपके वाटर सप्लाई के थ्रू जितने भी आपके, अ, पैथोजन मटीरियल, पैथोजेनिक मटेरियल्स जो होते हैं उनको जनरली हम इस टाइप के कल्चर में ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जनरली जो सबसे अच्छा आपका, अ, ये ग्रो करता है साल्मोनेला करता है, ठीक है। साल्मोनेला जो है ये बहुत अच्छे से यहाँ पर क्या करता है, मेटालिक शीट पे अपनी कॉलोनीज को, अ, ग्रो करता है। और यहाँ पर आपके जितने भी सीवेज के इन, अ, सीवेज में कॉज, इन, अ, सीवेज के थ्रू इन्फेक्शन कॉज करने वाले जो पैथोजेंस हैं या फिर वाटर सप्लाईज के थ्रू या अदर, अ, जो आपके पैथोजेंस हैं जो इन्फेक्शन कॉज करते हैं जनरली, उनको हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर मीडिया में ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। विल्सन मीडिया में हम उनको ग्रो कर सकते हैं। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए guys. Culture media for the Clostridium species. आपका क्लोस्ट्रीडिया, क्लोस्ट्रीडिया जो स्पीशीज है उसके लिए कौन सा कल्चर मीडिया आप यूज करोगे? Lowenstein 76, Lowenstein Jensen media, MacConkey agar, Robertson and none of these. तो कौन सा कल्चर मीडिया आप ग्रो यूज करोगे, अ, क्लोस्ट्रीडिया के लिए, बताओ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। बताओ क्लोस्ट्रीडिया के लिए कौन सा कल्चर मीडिया आप यूज करोगे, बताओ।
Sachin Garg C, Robertson cooked meat media, okay. बाकी स्टूडेंट्स भी बताओ भाई। ओके, तो गाइज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा Robertson cooked meat media. Okay, so basically this media is use for the cultivation of aerobic, microaerophilic, anaerobic. Okay, as I told you earlier कि एनारोबिक्स के लिए बहुत अच्छा है। Okay, other than this Clostridium species यहाँ पर बहुत अच्छे से ग्रो करता है आपका कुक्ड मीट में। ओके, अदर देन दिस ये आपके spore former, non spore former bacteria की ग्रोथ बहुत अच्छे से करता है, ठीक है, इस मीडिया में बहुत अच्छे से ग्रोथ होती है। So basically this media is best for the Clostridium. ये मीडिया जो होता है आपका क्लोस्ट्रीडियम के लिए सबसे अच्छा होता है, सबसे ज्यादा बेस्ट होता है। ये मैंने आपको इससे पहले भी बताया, ठीक है, बिकॉज मीट मीडिया है, because this is meat media, so basically meat is nutritious. इसमें आप देख सकते हो, ठीक है, टेस्ट ट्यूब्स में आप देख सकते हो। So basically this is Robertson cooked meat media which is highly nutritious, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए guys. Laboratory diagnosis of enteric fever is based on blood culture, urine and stool culture, Widal test and all of the above. तो जो आपका एंटेरिक फीवर टेस्ट जो लेबोरेटरी में डायग्नोस करा जाता है उसमें आपका कौन सा सैंपल लेते हैं? ब्लड कल्चर लेते हैं, यूरिन सैंपल लेते हैं, स्टूल सैंपल लेते हैं, विडाल टेस्ट करते हैं, या फिर ऑल ऑफ द अबव होगा। क्या करेक्ट आंसर होगा बताइए? What will be your correct answer guys? Nivedita Singh D, D. Okay guys, बिल्कुल सही, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आपका डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, so basically blood culture हम यूज करते हैं, बिल्कुल करते हैं, ठीक है, डायग्नोसिस, एंटेरिक फीवर डायग्नोसिस के लिए ब्लड कल्चर यूज करते हैं, यूरिन या फिर स्टूल सैंपल भी हम क्या करते हैं इसमें यूज करते हैं, ठीक है, यूरिन और, यूरिन और स्टूल सैंपल भी जनरली इसमें हम यूज करते हैं, और विडाल टेस्ट तो आपका यूज करा जाता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Salt agar is used for Streptococcus, Staphylococcus, Vibrio and Shigella. तो सॉल्ट अगार किसके लिए यूज करते हैं बताओ? सॉल्ट अगार किसके लिए यूज करते हैं हम? स्ट्रेप्टोकोकस के लिए करते हैं, स्टेफाइलोकोकस के लिए करते हैं, विब्रियो के लिए करते हैं, या फिर शिजेला के लिए करते हैं। So basically for the which micro organism salt agar is used? Salt agar media किसके लिए यूज करते हैं बताओ? हम्म, सॉल्ट अगार मीडिया जो है वो किसके लिए यूज करते हैं बताओ? निशा यादव ए, ओके ठीक है।
Kamini Pandey B, staphylococcus, okay okay. तो गाइस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखो मैनीसॉल्ट अगार जो है आपका स्टेफाइलोकोकस के लिए यूज करते हैं, okay. Mannitol, sorry mannitol salt agar is selective and differential media, okay, and it is use for the staphylococcus, ठीक है। ये आपका जनरली क्या होता है, स्टेफाइलोकोकस के लिए यूज करा जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो staphylococcus epidermidis and staphylococcus aureus, दोनों के लिए ये मीडिया जो है आपका यूज करा जा रहा है, सॉल्ट अगार मीडिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, इस differential staining of bacterial spore is related to, तो जो आपके बैक्टीरियल स्पोर के लिए कौन सी स्टेनिंग करी जाती है, Albert staining, Lugol staining, Moller staining या फिर Indian pink preparation, India sorry Indian ink preparation, pink बोल रही हूँ सॉरी। बताओ गाइस इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? Differential staining of bacterial spore is related to, तो आपके बैक्टीरियल स्पोर के लिए कौन सी स्टेनिंग करी जाती है बताओ? अल्बर्ट स्टेनिंग, क्योंकि जनरल स्टेनिंग में तो पता नहीं चलता है, ठीक है, तो कौन सी स्टेनिंग इसके लिए हम यूज करते हैं ये आपको बताना है। लुगोल होगा, मोलर होगा या फिर आपका इंडियन इंक होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए? कविता सी, ओके, मोलर, ठीक है, बताओ। कामिनी पांडे सी, ओके, बताओ बताओ गाइस, बाकी स्टूडेंट्स भी बताओ क्या होगा करेक्ट आंसर। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिल्कुल मोलर स्टेनिंग, ठीक है, क्या होगा? मोलर स्टेनिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। So basically Moller staining is involve the use of steam dye reagent in order to increase the stainability of endospore. तो इसमें आपका जो प्राइमरी स्टेन यूज करा जाता है वो आपको याद रखना है, this is very important, carb, carbol fuchsin, ठीक है, कार्बोल फक्सिन जो है आपका यूज करा जाता है, ये आपको याद रखना है, this is the primary stain, ठीक है, this is very important, this is the primary stain. इसके अलावा आपका मिथाइलिन ब्लू भी यूज करा जाता है एज अ काउंटर स्टेन, ठीक है। जैसे ग्राम स्टेनिंग में काउंटर स्टेन कौन सा होता है, सेफ्रेनिन होता है, ठीक है, सेफ्रेनिन आपका काउंटर स्टेन यूज करा जाता है अगर हम ग्राम, ग्राम स्टेनिंग की बात करते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम इसकी बात करते हैं लाइक कि अगर आपकी एंडोस्पोर स्टेनिंग की, तो उसमें आपका मिथाइलिन ब्लू जो है वो यूज करा जाता है एज अ काउंटर स्टेन, ठीक है। और आपका प्राइमरी स्टेन कौन सा होता है, कार्बोल फंक्शन होता है, ठीक है। सो बेसिकली इसके लिए आप कौन सा स्टेन, कौन सा स्टेनिंग यूज करोगे, मोलर स्टेनिंग यूज करोगे। रिमेंबर this thing, important है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो गाइज ये आपका आज का सेशन था। अगर आपको हमारी क्लासेस अच्छी लगती हैं तो guys just do share and subscribe the channel, okay. और क्लास को ज़रूर से आप लोग शेयर कीजिए गाइस। इसके अलावा आप बैच में इनरोल कर सकते हो Y four four seven code use करके। Okay guys, Y four four seven code use करके आप बैचेस में इनरोल कर सकते हो अगर आपको हमारी क्लासेस अच्छी लगती हैं, ठीक है। तो और विद इसमें आप 77% डिस्काउंट के साथ बैच में इनरोल कर सकते हो। ओके गाइस, तो 77% डिस्काउंट के साथ आप बैच में इनरोल कर सकते हो। तो बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कीजिएगा गाइस। अब आप लोग के पास लिमिटेड टाइम है, you people have just limited time, so please prepare very well. बहुत अच्छे से अपना प्रिपरेशन कीजिए, आपको मेंस के लिए प्रिपरेशन करना है। ओके गाइस, इसके अलावा अगर आप लोग और भी बहुत सारे एग्रीकल्चरल एग्जाम को टारगेट कर रहे हो गाइस, तो आज डबल वैलिडिटी चल रही है, ठीक है। आज डबल वैलिडिटी चल रही है एग्रीकल्चर के महापैक पे, ठीक है। अगर आप सिक्स मंथ का एग्रीकल्चर महापैक लेते हो तो आपको वो प्लस सिक्स मंथ के लिए एक्स्ट्रा मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप ट्वेल्व मंथ वाला लेते हो तो वो आपको टू इयर्स के लिए मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि जनरली ट्वेल्व मंथ वाला वन ईयर के लिए होता है ना, तो अगर आप वन ईयर वाला लेते हो तो आपको टू ईयर के लिए मिल जाएगा। तो आप उसको अपने फ्रेंड्स के लिए किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली गाइज ये आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि एग्रीकल्चर का जो महापैक है ये चल रहा है डबल वैलिडिटी पे, तो आप लोग इनरोल कर सकते हो इस पे, इसके लिए, ठीक है। You people can enrol in this क्योंकि ये डबल वैलिडिटी पे चल रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आपको अगेन कोड यूज करना है वाई फोर फोर सेवन, ठीक है। इसके लिए आपको कोड यूज करना है वाई फोर फोर सेवन अगर आपको एग्रीकल्चर महापैक में इनरोल करना है। इसके अलावा अगर आप FSSAI के बैच में इनरोल करना चाहते हो तो आप 77% डिस्काउंट के साथ में यहाँ पर भी आपको कोड यूज करना है वाई फोर फोर सेवन। क्या हो रहा है ये <clears throat> वाई, क्या हो रहा है ये वाई फोर फोर सेवन, ठीक है गाइज। तो ये आपकी आज की क्लास थी। बाकी आप लोग agriculture adda247 के साथ बने रहिएगा और अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से करिएगा हमारे साथ। ओके गाइज, तो चलिए अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care and all the best. बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कीजिएगा गाइज। ओके।